न्यूज़ चैनल के माध्यम से ये जानकारी मिल रही है कि शायद दिल्ली में उपराज्यपाल बदला जाए और सुर्खियों में जो नाम सामने आ रहा है वो दादर नगर हवेली के एडमिनिस्ट्रेटर प्रफुल्ल पटेल का आ रहा है। मैं बड़ा आश्चर्यचकित हुआ ये चीज़ देखकर, सुनकर। और एक ऐसा शख्स जिसका नाम एक सुसाइड केस से जुड़ा हुआ है, अबेटमेंट सुसाइड के मामले से, दादर नगर हवेली के सात बार चुने गए, seven time member of parliament, सात बार चुने गए वहाँ के बहुत ही लोकप्रिय सांसद मोहन जी, जिन्होंने आत्महत्या करी और आत्महत्या करने के बाद जिस शख्स का नाम सामने आया उस आत्महत्या के पीछे का कारण वो शख्स कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेटर प्रफुल्ल पटेल बताया जा रहा है। ये भी कहा जा रहा है कि प्रफुल्ल पटेल जी पे आरोप लगे हैं कि उन्होंने सांसद को, मोहन डेलकर जी को इतना प्रताड़ित किया, इतना एक्सप्लॉइट किया कि अंततः परेशान होकर उन्होंने अपना अपना जीवन दान दे दिया, सुसाइड कर लिया, आत्महत्या कर ली। यही नहीं, दो अफसर दादर नगर हवेली के एडमिनिस्ट्रेशन के और बीते कुछ समय में आत्महत्या कर चुके हैं और उन्होंने भी अपने आत्महत्या के कारण में वहाँ के एडमिनिस्टर एडमिनिस्ट्रेटर प्रफुल्ल पटेल का नाम सामने दिया है। ये बहुत ही चौंका देने वाली चीज़ है, बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है और बड़े ही रोंगटे खड़े करने वाले आरोप हैं जो प्रफुल्ल पटेल जी पर लगे हैं। और ऐसी स्थिति में एक ऐसे शख्स को दिल्ली का एडमिनिस्ट्रेटर बनाना, दिल्ली का लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाना, दिल्ली देश की राजधानी है, इस राजधानी में आप एक ऐसे शख्स को लाने जा रहे हैं जिसका नाम इन सारे विवादों से जुड़ा रहा है, ये तो ठीक नहीं है, ये अच्छी बात नहीं है। और मैं बड़ा ही आश्चर्यचकित हुआ जब मैंने ये खबर देखी है। आ, मैं बस यही कहना चाहूँगा कि दिल्ली के लिए, दिल्ली वासियों के लिए यही अच्छा होगा कि इस प्रकार का कोई भी विवादित व्यक्ति हमारे शहर में ना आए और ना आकर कोई ऐसी संवैधानिक पोजीशन पर बैठे।